नमस्कार, मेरा नाम अक्षय दीप है और आप Web Samachar देख रहे हैं। देखिए, सोनपुर मेला यानी कि हरिहर नाथ मेला हर साल कार्तिक महीने में ये मेला लगता है। ना ही सिर्फ बिहार, ना ही सिर्फ भारत, बल्कि एशिया का सबसे बड़ा मेला लगता है। तो ऐसे में ना ही सिर्फ देश के बल्कि जब देश के बाहर से विदेशों से जो लोग पहुंचते हैं तो उनको रुकने के लिए यहाँ पे एक पुख्ता इंतज़ाम किया गया है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि टेंट सिटी बनाया गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि गांव का जो थीम है, गांव के थीम पे ये बनाया गया है। आप देख सकते हैं कि चारों तरफ जो टेंट लगा हुआ है और बिल्कुल ही काफ़ी सुंदर लग रहा है, काफ़ी मनमोहक लग रहा है और गांव का जो फील होता है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको जानकारी दे दें कि यहाँ पे एक दिन का रुकने का जो चार्ज है वो पच्चीस सौ और प्लस तीन सौ जी एस टी है। ऐसे में आप देख सकते हैं चारों तरफ की तस्वीर, ये जो टेंट है ये टेंट लगा हुआ है। आ, हर गांव में बाहर में इस तरह देखिए लैंप, आप देखिए कितना अच्छा ये लैंप लगा हुआ है जो कि रात में काफ़ी अच्छा लगता होगा इसका दृश्य। पंखा लगा हुआ है, ये पंखा है। आ, जब गर्मी लगे तो पंखा होंकिए और गर्मी से जो निजात है वो पाइए। तो काफ़ी सुंदर है। हम कोशिश करेंगे कि किसी टेंट में चले और टेंट की तस्वीर आपको अंदर से दिखाए। आप देखिए चारों तरफ से आ, सभी बुक हो चुके हैं। रूम नंबर आप देख सकते हैं, रूम नंबर के वाइज से सबको मुझे लगता है टोकन दिया जाता हो, बुकिंग होता होगा। रूम नंबर 107, 108 ऐसे ही करते करते रूम नंबर 104। और कहाँ से हैं भैया आप?
पर्यटक विभाग से हैं।
कहाँ से?
पर्यटक विभाग से।
अच्छा, पर्यटक विभाग से ही आप हैं।
हाँ।
तो अभी कितने लोग यहाँ पे रुके हुए हैं?
अभी समथिंग विदेश से थे छः सात लोग, फिर वो गए।
हाँ हाँ।
अभी दो रुके हुए हैं, वो गए हैं अभी घूमने के लिए।
अच्छा, अभी दो लोग रुके हुए। अच्छा, कोई एक टेंट अगर जो खाली होगा तो मुझे थोड़ा अंदर से ज़रूर दिखाइएगा। तो बिहार सरकार के पर्यटक विभाग के द्वारा ये जो टेंट सिटी है, एक तरह से आप कह सकते हैं कि टेंट सिटी यहाँ पे बनाया गया है। विदेशों से ख़ास तौर पर जो लोग आते हैं, जो यहाँ रुकने की जिनको काफ़ी दूरी पड़ती है, जिनके रिश्तेदार यहाँ पे नहीं हैं, जिनको होटल नहीं मिल पा रहा है, तो यहाँ पे ये टेंट लगाया गया है। चलिए हम आपको अंदर की अंदर की तस्वीर आपको दिखाएंगे। ये देखिए बाहर में ये छोटा सा एक तरह से आप कह सकते हैं कि लॉन्च लगा हुआ है जिस पे बैठ के सनसेट सन सनबात आप ले सकते हैं। चलिए अंदर आपको चल के दिखाते हैं। देख सकते हैं बाहर से तो कैसा लग रहा था, अंदर की तस्वीर आपको हम आके दिखाते हैं। देखिए वाह, सबसे पहले तो घुसते के साथ एक अलग ही खुशबू आ रही है। मुझे लगता है रूम फ्रेशनर यहाँ पे लगाया गया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल ही गांव का जो फीलिंग है वो दिया गया है। ये देखिए बेड कुशन काफ़ी सॉफ्ट है, अगर मैं बैठता हूँ तो काफ़ी अच्छा लगता है। स्लीपवेल या फिर किसी अच्छी कंपनी का ये यहाँ पे मैट्रेस लगाया गया है, कंबल रजाई सब दिया गया है, सोफ़ा टेबल। इधर की भी तस्वीर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा रेस्ट रूम टाइप का दिया हुआ है और इधर की भी तस्वीर आपको हम दिखाते हैं। ये देखिए, ये एक तरह से डाइनिंग स्पेस आपको दिया गया है। यहाँ पे आप बैठ के बात कर सकते हैं, मीटिंग कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ भी सोफे लगे हुए हैं, टेबल लगे हुए हैं और पंखे लगे हुए हैं, क्योंकि गर्मी का थोड़ा समय है तो पंखा और लैंप और काफ़ी सुंदर लग रहा है। और देखिए विंडो कितना क्रिएटिव है ये विंडो। ये देखिए, ये विंडो है, देखिए ये विंडो है जो कि चेन से अभी चेन चेन हटा के ये विंडो आप खोल सकते हैं। टेंट काफ़ी सुंदर लग रहा है, रंग भी काफ़ी अच्छा है, थीम जो है काफ़ी अच्छा थीम दिया गया है। और आप इधर आके देखिए, ये वॉशरूम है। देखिए वॉशरूम की भी तस्वीर हम चाहेंगे कि सहयोगी थोड़ा अंदर आ जाए। वॉशरूम कितनी अच्छी से बनाई गई है, वेस्टर्न स्टाइल का वॉशरूम है, लैंप है, बेसिन देख सकते हैं। देखिए नल भी चल रहा है यहाँ पे। और साइड में देखिए ये इधर मुझे लगता है नहाने का व्यवस्था दिया गया है, नल पानी और एक तरह से काफ़ी एक तरह से एकदम एक घर वाला जो फीलिंग है। और ये देखिए यहाँ से रोशनी का ये भी व्यवस्था है, ओडोनिल लगाया हुआ है, इसलिए काफ़ी जो बदबू है वो बिल्कुल नहीं आ रही है। और वेस्टर्न स्टाइल का जो है, क्योंकि यहाँ पे ख़ास तौर पर जो विदेश के जो लोग आते हैं उनके लिए ये व्यवस्था की गई है। चप्पल भी दिया गया है ताकि वो बाथरूम में गंदा ना हो। और देखिए काफ़ी अच्छा स्पेशियस है। आ, फिर हम आते हैं मास्टर बेडरूम में। ये मास्टर बेडरूम है जो कि काफ़ी सुंदर लग रहा है। मास्टर बेडरूम बड़ा बेड दिया गया है, डबल बेड है। और यहाँ भी कुर्सी, यहाँ भी सोफ़ा टेबल लगा हुआ है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि मेनू भी है। यदि आप कुछ यहाँ पे बैठ के खाना मंगाना चाहें तो वेज थाली, नॉन वेज थाली, और एक तरह से कहीं ना कहीं मुझे अफोर्डेबल भी लग रहा है, ज़्यादा प्राइस भी नहीं है। पर्यटक ग्राम सोनपुर मेला की तरफ से ये जो कैंप है वो लगाया गया है। और ऊपर आप देखिए, देखिए कितनी अच्छी ये जो लैंप है वो लगाई गई है। साथ ही साथ यहाँ पे दो दो लालटेन दिया गया है, पंखा दिया गया है। और ये देखिए कॉफ़ी, कॉफ़ी वाला जो सिस्टम है ये भी दिया हुआ है ताकि गर्म आप चाय कॉफ़ी पी सकते हैं। बिजली की भी व्यवस्था है तो आ, बिजली का कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए बाहर चलते हैं और बाहर और भी आपको हम दिखाते हैं कि ऐसे लगभग मुझे लगता है कि दो दर्जन से अधिक ये जो बनाए गए हैं कैंप सिटी, और काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब देखिए बिल्कुल ही गांव वाला जो थीम है वो दिया गया है, गांव का जो थीम है वो दिया गया है। और जब रात होती होगी तो मैं कहीं ना कहीं आप भी समझ सकते हैं, जब रात होती होगी, शाम होती होगी, तो जब ये सब जो लैंप वगैरह लगाए गए हैं काफ़ी बिल्कुल देसी थीम में दिया गया है, अफोर्डेबल है। और ये देखिए ये ये इसके ऊपर लाइट लगाया गया है तो कहीं ना कहीं इससे जो रोशनी है और अधिक बढ़ जाती होगी। देखिए मुझे लगता है दो दर्जन से भी अधिक है और सफाई आप देख सकते हैं कितना साफ़ सुथरा है। सफाई का भी काफ़ी विशेष तौर पे ख्याल रखा गया है। कहीं भी आप देख सकते हैं कि गंदगी नहीं है। डस्टबिन हर कैंप के बाहर, हर टेंट के बाहर डस्टबिन लगाई गई है और हरियाली देख सकते हैं, गमले भी लगाए गए हैं और काफ़ी सुंदर लग रहा है। तस्वीरों में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि काफ़ी सुंदर लग रहा है टेंट हाउस सोनपुर मेला के अंदर, यानी कि पर्यटक विभाग के द्वारा ये जो टेंट हाउस है वो लगाया गया है और करीब दो दर्जन से भी अधिक यहाँ पे जो है वो कमरे दिए गए। कमरे के अंदर हमने टेंट के अंदर जाके आपको तस्वीरें दिखाई कि अगर आप मेला घूमते घूमते थक जाए, आपको अगल बगल क्योंकि सोनपुर है तो यहाँ पे जितने भी होटल वगैरह होते हैं वो पहले से ही बुक हो जाते हैं। और आप देखिए यहाँ पे आइए, ये आप जो आप देख सकते हैं, ये मैं एक तरह से आप कह सकते हो यहाँ पे कैंप कैंप फायर वगैरह होता होगा। आप यहाँ पे बैठ के ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं। देखिए कितनी अच्छी कितनी अच्छी पेंटिंग की गई है और कितना अच्छा जो यहाँ पे वाइब है, जो एम्बियंस है, वो काफ़ी सुंदर लग रहा है। यहाँ पे बैठने की भी व्यवस्था की गई है, टेबल लगाए गए हैं, कुर्सी लगाए गए हैं और साथ ही साथ आप आगे भी देखें तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये रेस्टोरेंट है शायद, यहाँ से कैंटीन वगैरह भी यहाँ पे दिया गया है। और जो आप अपने टेंट में बैठे बैठे अगर कुछ खाने का मन करे तो वहाँ पे मेनू कार्ड रख दिया गया है, नंबर रख दिया गया है, साथ ही साथ वहीं से आप कॉल करके सीधे आप अपने टेंट में खाना मंगा सकते हैं। देखिए कहीं ना कहीं जो तैयारियाँ है पिछले बार की भांति इस बार काफ़ी कुछ अलग सोनपुर मेला में व्यवस्था की गई है। इस तरफ भी कुछ है, मैं आपको चलता हूँ इस तरफ की भी आपको तस्वीर दिखाता हूँ। एक तरह से ये ओपन ये टेंट टाइप का है और जाली से घेरा हुआ है। मुझे लगता है यहाँ पे डिस्कशन वगैरह करने के लिए, मीटिंग वगैरह करने के लिए जो कि व्यवस्था की गई है। आप तस्वीरों में देखिए, हम अंदर चल के आपको दिखाएंगे कि आखिरकार ये है क्या। देखिए इधर से आप अंदर आ सकते हैं, मैं चाहूँगा सहयोगी भी आ जाए। और देखिए कितनी अच्छी व्यवस्था की गई है और बिल्कुल ही देसी थीम में ये जो बनाया गया है, ये जो टेंट सिटी एक तरह से आप कह सकते हैं कि बनाया गया है। चारों तरफ सोफे लगे हुए हैं और काफ़ी साफ़ सुथरा है। सफाई की जो है सबसे पहली जो जिस चीज़ पे ध्यान दिया गया है वो है साफ़ सफाई। बिल्कुल ही साफ़ है, कहीं भी एक पत्ता नहीं दिख रहा है, एक भी कचरे का जो टुकड़ा है वो नहीं दिख रहा है, तो काफ़ी वेल मेंटेन है। और आप देखिए तस्वीरों में काफ़ी अच्छा ये लैंप लैंप देखिए, यहाँ पे लैंप कितनी सुंदर लग रही है। ये लैंप रात में जब ये लैंप लगता होगा तो लैंप जब जलता होगा तो अनोखी, एक तरह से अनोखी यहाँ की जो तस्वीर है वो यहाँ पे आप मिलती होगी। ये देखिए बरगद के पेड़ के नीचे बैठने की व्यवस्था की गई है। आ, ये सारे जो आप कह सकते हैं टोकरी के ऊपर ये जो लाइट लगाए गए हैं ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। यहाँ भी देखिए लाइट लगाए गए हैं। और आगे चलिए, आगे आपको दिखाते हैं। और देखिए सिक्योरिटी के लिहाजे से, सुरक्षा के लिहाजे से भी काफ़ी अच्छा व्यवस्था किया गया। आप देख सकते हैं कि सीसीटीवी कैमरा लगाए गए हैं ताकि अगर कुछ अनहोनी हो जाए, किसी को कुछ चोरी वगैरह कुछ भी हो जाए तो सीसीटीवी कैमरा लगाए गए हैं। 24 घंटे ये जितने भी यहाँ पे जो आ, बाहर से जो लोग आए हैं उन पर हमेशा नज़र रखने के लिए, ताकि उनके साथ कुछ अनहोनी ना हो जाए। और जब हम गेट से अंदर घुस रहे थे तो वहाँ भी हमें सुरक्षा कर्मी दिखे और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि यहाँ पे जो व्यवस्था है वो काफ़ी अच्छी दी गई है। तो कीमत बता रहे थे अट्ठाईस सौ रुपया एक दिन का और प्लस तीन सौ जी एस टी, यानी कि इकतीस सौ रुपये में आप सोनपुर मेला में रुक सकते हैं। और साथ ही साथ आप यहाँ पे आए, रात में खाने का मज़ा ले और दिन में सोनपुर मेला घूम के कई बड़ा बड़ा झूले यहाँ पे रहते हैं। और सुई से लेके आलू प्याज कपड़े पूरे विदेशों पूरे देशों देश के कोने कोने के जो कपड़े होते हैं, हर तरह के कपड़े यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, कंबल। और आगे चलेंगे, आगे की भी आपको तस्वीरें दिखाएंगे। ये ए, आपको टेंट सिटी की तस्वीर दिखा रहे थे, कितनी सुंदर और कितनी भव्य तरीके से बनाया गया है वो आप आपने इस वीडियो में देखा। तमाम खबरों के लिए आप Web Samachar के साथ बने रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।